नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। आज हम आपके सामने फिर चर्चा करेंगे इस वक्त पैंडेमिक, covid 19 की पैंडेमिक की क्या स्थिति है और क्या हम एंडेमिक जो कहते हैं उसकी तरह प्रोग्रेस कर रहे हैं, कहाँ पर है या पहुंच गए हैं। हमारे साथ है प्रोफेसर सत्यजीत रथ। हम इस चर्चा के पहले थोड़ा सा एक झलक डाल दें, एक नजर डाल दें कि covid 19 की इस वक्त हमारे देश में नंबर्स का क्या स्थिति है और उसके साथ साथ क्या हम कह सकते हैं गिरावट आ रही है, ये अभी भी बढ़ोतरी जारी है। सत्यजीत, आंकड़े अगर देखें तो उतार चढ़ाव क्या है वो तो अलग बात है, पर अगर देखें तो शहर शहर में अब देख, हम देख सकते हैं कि कुछ जगहों पे नंबर्स की गिरावट है। मुंबई, दिल्ली, कलकत्ता काफी तेजी से गिरावट आ रही है। उसके साथ साथ कुछ शहरों में बढ़ोत-, बढ़ोतरी है इस वक्त, जैसे बैंगलोर है, तमिल में चेन्नई है और पुणे है, जैसे हम देख रहे हैं, अहमदाबाद है। तो केरल के शहरों में बढ़ोतरी जारी है, हालांकि उतनी तेजी नहीं है जहां जैसे दूसरे जगहों पे है, पर फिर भी संख्या बढ़ रही है। इसको देखते हुए ये कहना सही होगा कि नंबर्स घट रहे हैं या बढ़ रहे हैं, या आप जो पहले से कहते आए हैं कि अलग-अलग जगहों की अलग-अलग गति है, अलग-अलग स्थिति है और उसके जरिए अब पूरे देश का हम इस तरह से एक अंदाजा नहीं बना सकते।
जी, हद तक जो आखिरी बात आपने कही प्रबीर, बिल्कुल सही है कि महामारी को सही तरीके से वहीं समझा जा सकता है जहां पे वायरस फैल रहा है, और वायरस फैल रहा है मोहल्लों में, गांव गरौंदों में, जहां लोगों के एक दूसरों दूसरे के साथ रोजाना व्यवहार हो रहे हैं, उन पर्यावरणों में फैल रहा है। तो उतनी बारीक और बिंचूक हमारी आंकड़ों की क्षमता है या नहीं, ये पूछने वाला सवाल है। लेकिन जो कि आपने कहा वो ठोस स्तर पर बिल्कुल सही है कि जो जिन शहरों में आंकड़े पहले बढ़ने लगे उन शहरों में अब कम होने लगे हैं, और उतनी तेजी से नहीं कम हो रहे जितनी तेजी से बढ़े हैं, लेकिन फिर भी अच्छी खासी रफ्तार से कम हो रहे हैं। जिन शहरों में थोड़े बाद में आंकड़े चढ़ने लगे वहां पे अभी तक थोड़ा बहुत चढ़ाव जारी है। और कई ऐसे शहर है जिन्हें सेकंड टियर शहर कहते हैं, दूसरे स्तर के शहर, वहां पे अभी भी चढ़ाव जारी है। और ग्रामीण इलाकों में तो क्या होगा आगे चलकर, कहां पहुंचेगा संक्रमण, कहां नहीं पहुंचेगा, जहां पहुंचेगा वहां किस रफ्तार से फैलेगा, यह आगे चल के देखने वाली बात है। और इन सब का इकट्ठा होके नतीजा राष्ट्रीय आंकड़ों पर पड़ता है।
तो इसलिए राष्ट्रीय आंकड़ों के मायने थोड़े सीमित होते हैं। लेकिन फिर भी जो बात है कि जहाँ चढ़ाव होता है वहाँ चंद हफ्तों, महीनों भी नहीं, चंद हफ्तों बाद आंकड़ों में गिरावट आने लगती है। ये तो बिल्कुल सही बात है। और ये बिल, ये सिर्फ हिंदुस्तान के, भारत की बात नहीं है, ये यूरोप, अमेरिका, अफ्रीका, दक्षिणी अमेरिका, हर जगह की बात
ये भी है कि अभी देशों की अगर हालत देखें तो कुछ जगहों पे, कुछ देशों में चौथी वेव तथा कथित वेव, सबको छोटे छोटे वेवों को अगर इकट्ठा करें देश के स्तर पे, कहीं पर चौथा वेव है, हमारे यहाँ पर तीसरी वेव इसको कह सकते हैं, है हमारे देश में। तो इस तरह के जो बढ़ोतरी और गिरावट की बात है, इसको अगर हम सबको मिला के वेव कह, कह ले तो आप सही कह रहे हैं कि शहर में, गांव में अलग अलग वेव्स सबको इकट्ठा करके देश के स्तर पे हम उस तरह से एक वेव नहीं कह कह सकते। पर अगर उस तस्वीर भी देखें तो ये जितने लोगों को अभी वैक्सीन मिला है, जितने लोग अभी बीमार पड़े हैं, covid की इन्फेक्शंस हुए हैं, जिनमें सिम्टोमेटिक हो, एसिम्टोमेटिक हो, सिम्टम्स दिखाई पड़े ना दिखाई पड़े, तो इन सबको मिला के क्या कहना सही होगा कि एक तो हमारी इस वक्त इम्यूनिटी थोड़ी बहुत या ज्यादातर लोगों में है और इसीलिए महामारी की वो लक्षण नहीं है जो जैसे delta में हमने देखा कि बड़े पैमाने पे लोग सिर्फ बीमारी नहीं पड़े, सिम्टम्स भी नहीं उनके आए, सिर्फ वो अस्पताल में भी पहुंचे और बहुत बड़े पैमाने पे मौतें भी हुई है। तो क्या कह सकते हैं हम कि इस वक्त वो स्थिति नहीं है, इसीलिए पैंडेमिक से लेकर हम जो एंडेमिक की तौर बढ़ रहे हैं, और उसको कहने के पहले हमारे दर्शकों के लिए, मेरे लिए भी जरा हमें समझा दे, ये पैंडेमिक एंडेमिक है भला क्या?
है। है तो पेचीदा मसला और आम वैद्यक विशेषज्ञों के लिए भी काफी पेचीदा मसला है। तो ये एपिडेमियोलॉजिस्ट्स का खास विशेष सवाल है pandemic endemic.
सत्यजीत, एपिडोमिल एपिडेमियोलॉजिस्ट है क्या भला, ये भी जरा कह दे दो शब्दों में।
तो जो जो संक्रमणशील बीमारियों को का अभ्यास करते हैं, जो संक्रमणशील बीमारियों पर नजर रखते हैं, उन्हें समझने की कोशिश करते हैं, वो एपिडेमियोलॉजिस्ट कहता है, कहलाते हैं। चूंकि epidemic के बारे में विशेष ज्ञान रखने वाले ये लोग, लोगों का गुट, epidemic यानी महामारी, यानी महामारी विशेषज्ञों का, एपिडेमियोलॉजिस्ट का मतलब है महामारी, महामारी विशेषज्ञ। तो खैर वो, वो छोड़िएगा, मैं एक बात अपन सबके नजर में पहले लाना चाहता हूं और वो ये है जिसका जिक्र अपन ने पिछले दो सालों में बार-बार किया है कि वायरस के शरीर में आके उसकी बढ़ंत शरीर में और वायरस की प्रजा का इस एक शरीर से दूसरे शरीर में फैलाव, ये एक और है। और इस बढ़ंत से शरीर में जो बीमारी के लक्षण पैदा होते हैं वो दूसरी ओर है। सिर्फ वायरस अगर शरीर में आता, बढ़ंत बनाता और फैलाव कर लेता अपना, बगैर बीमारी के लक्षण निर्माण किए, तो हम शायद जान, जानते भी नहीं कि कोई नया वायरस आया। तो हमें चिंता है बीमारी की, हमें चिंता है कि कितने लोग गंभीर रूप से बीमार पड़ जाए। थोड़ी बहुत खांसी जुकाम वाला मसला हो तो, तो भी हम उतने चिंतित नहीं होते, गंभीर रूप से बीमार पड़ जाए। इसलिए गंभीर बीमारी के आंकड़े, और वो भी बहुत बड़ी तादाद में इकट्ठे आए गंभीर बीमार लोग जिन्हें अस्पताल में विशेष शुश्रूषा सेवा की जरूरत हो, तब जाके हमारी स्वास्थ्य व्यवस्थाओं पर बड़ा दबाव आता है। और जैसे कि अपन ने पिछले साल देखा था, ऑक्सीजन कम पड़े, अस्पताल में बेड्स की कमी हो, ये सब नौबत खड़ी हो जाती है।
मैं एक मिनट आपको रोक के एक सवाल सिर्फ कुछ पूछना चाहता। जैसे आपने कहा कि अगर हमारे वहाँ पर खास बीमारी नहीं पैदा करता, थोड़ी छींके छाके होती है, थोड़ा बहुत जुकाम होती है, तो उसको हम इतना सीरियसली नहीं लेते। और इसी तरह के दूसरे जैसे हमारे चार corona वायरस कहते कहते हैं कि हमारे अंदर इस तरह से छींके छाके कर सकता है, राइनो वायरस है और भी एक दो तीन वायरस है जो कि कॉमन कोल्ड जिसे कहते हैं पैदा कर सकते हैं। तो आप कह रहे हैं कि इतने बड़े पैमाने पे अगर उसमें लोगों की संक्रमण होता है, इन्फेक्शन होता है, तो उसको महामारी नहीं कहते क्योंकि वो अस्पताल में नहीं पहुंचाता है। यही इसका कहने का मतलब क्या ये है?
तो इस तरीके से देखें कि महामारी विशेषज्ञों के नजरिए से यह बात अलग है और सरकार और समाज के नजरिए से यह बात अलग है।
हाँ,
सरकार और समाज के नजरिए से गंभीर बीमारी ये महामारी के बारे में चिंतित होने का मूल है।
विशेषज्ञों की बात अलग है, लेकिन आम समझ के लिए ये बात अपन मान के चले हैं। और इसी बात पे 2020 में, 2021 में और आज 2022 में जो दिखाई दे रहा है कि इन्फेक्शन के, संक्रमण के, वायरस के शरीर में बढ़ंत के आंकड़े जितने भी बढ़े, गंभीर रूप से बीमार लोगों के आंकड़े तुलना में उतने नहीं बढ़े इस बार जितने कि पिछ, पिछ, पिछले साल बढ़े थे या तो उसके पहले साल कई देशों में बढ़े थे। तो इसका मतलब यह है कि हमारा, हमारी और वायरस की लेन देन एक आम बड़े संख्यात्मक नजरिए में सौम्य होते जा रही है। इसका मतलब ये नहीं है कि मैं कल बीमार पड़ जाऊं तो मुझे गंभीर बीमारी होने की कोई संभावना नहीं है, ऐसा नहीं है। लेकिन आंकड़ों के स्तर पर संभावनाएं कम होती जा रही है और ऐसी संभावनाएं जब कम होती जाएंगी तब अपन अनुमान कर लगा सकते हैं कि यूं ही दौर चलता रहा तो कुछ महीनों बाद हो सकता है एक वक्त ऐसा आएगा कि इन्फेक्शन के आंकड़े यानी कि आरटीपीसीआर टेस्ट जो कि वायरस, वायरस की बढ़ंत को नापता है टेस्ट, उस टेस्ट से पॉजिटिव आने वाले लोगों के आंकड़े बहुत बड़े हैं, लेकिन अस्पताल तक कोई बहुत ज्यादा पहुंच ही नहीं रहा क्योंकि कोई गंभीर रूप से बीमार नहीं पड़ रहा। अगर यूं बात आए और आम समाज में जिसे सामाजिक संक्रमण कम्युनिटी ट्रांसमिशन सरकारी समिति ने कल कहा है, तो उस तरीके से समाज में आम लोगों में वायरस की का चलन जारी रहे लेकिन गंभीर बीमारी तक कोई ना पहुंचे, तो अपन इसे क्या कहेंगे? महामारी एक नजरिए से चली है क्योंकि वायरस है, लेकिन दो अलग-अलग गुण बदले हैं उसके। एक तो उसके फैलाव की रफ्तार कम हुई है और दूसरी उसके संक्रमण से गंभीर बीमारी होने की संभावना बहुत घटी है। और अगर यूं होता है तो अपन अपनी समझ में कह सकते हैं कि अपन epidemic महामारी के दौर से एंडेमिक दौर तक पहुंच गए, यानी कि वायरस का बिल्कुल खात्मा नहीं किया हमने, वो अभी भी मौजूद है, अभी भी आवाजाही उसकी चल रही है, लेकिन उससे जो हमें खतरा है बड़े पैमाने पर वो बहुत हद हद में कम हो गया है और उसके फैलाव की जो रफ्तार है वो भी इतनी कम हो गई है कि कहीं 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 छोटे विस्फोटों में वो मौजूद है, लेकिन गंभीर समस्या के रूप से अब मौजूद नहीं है। इसे अब अपन अपनी समझ में पेंडेमिक, एंडेमिक स्टेट कहेंगे।
तो आपने दो इसमें क्या कहेंगे क्राइटेरिया बताया कि कब इसको हम एंडेमिक कहेंगे। एक तो है कि समाज पर इस पर खास असर ना पड़े, अस्पताल बड़े पैमाने पे लोग नहीं पहुंच रहे हैं, ठीक है, इक्का दुक्का लोग पहुंचेंगे, वो तो इन्फ्लुएंजा में हर साल पहुंचते हैं और मौतें भी होती हैं। और दूसरी बात जो आप कह रहे हैं कि संक्रमण का संख्या भी कम हो ताकि छोटे मोटे इधर उधर होते रहे, पर flu को हम एंडेमिक कहते हैं, पर उसमें से आठ दस लाख लोग हर साल, तो शायद काफी ज्यादा जो हम गिनते नहीं हैं, वो बीमार पड़ते हैं और उसमें से काफी लोगों की अस्पताल पहुंचना वो लाजमी हो जाता है और कुछ की मौतें भी होती है, तो उसको हम एंडेमिक कहते हैं। तो ये मात्रा कौन सा है, एक आर्टिफिशियल लाइन है, पर मूल बात मैं जितना आपका समझ, आपकी बात समझ रहा हूँ ये है कि अगर समाज के लिए एक बहुत बड़ा समस्या न हो, ताकि हमारे जो पब्लिक हेल्थ सिस्टम है उसको आसानी से टैकल कर पाए, उसको हैंडल कर पाए, तब इसको हम एंडेमिक कहना शुरू करेंगे। उस स्थिति में हम नहीं पहुंचे अभी भी। अभी भी अगर अमेरिका का मात्रा देखें तो हम देखेंगे वहां मौतें पिछले वेव से भी अब ज्यादा होने लगे हैं। हालांकि जितने बड़े पैमाने पे लोग बीमार पड़े हैं उतने बड़े पैमाने पे मौत नहीं हुई है, ये बात तो सही है। हमारे यहाँ पर भी देख रहे हैं वही हाल है, संख्या बढ़ रही है पर उतने बड़े पैमाने पे नहीं बढ़ रही है ताकि अस्पताल में लाइन लग जाए, भर्ती ना हो, ऑक्सीजन ना मिले, जो पिछले बार हमारे हुए थे। और ये सिर्फ ओमिक्रॉन नस्ल की बात नहीं है, ये हमारे शरीर की भी बात है कि हमने इसमें पहले चाहे तो इन्फेक्शन से चाहे तो वैक्सीन से हमारे अंदर एंटीबॉडीज पैदा हुए हैं और वो अभी भी इन्फेक्शन नहीं रोक पा रहे हैं, पर ज्यादा जो लोग बीमार पड़ रहे हैं वो उस स्थिति में इतने सारे लोग नहीं पहुंच, पहुंच, नहीं पहुंच रहे हैं। और उसी का आ, अंजाम ये है कि संख्या मौतों की या सीरियस केसेस की कम रही है, खास तौर से जो वैक्सीनेटेड है। और अमेरिका का जो फिगर्स है, क्योंकि हमारे यहाँ इतने बड़े पैमाने पे हम फिगर्स नहीं पा रहे हैं इस वक्त अस्पतालों की, वो ये है कि जो वैक्सीनेटेड नहीं है उनके संख्या अभी भी काफ़ी ज़्यादा रहा है जो अस्पताल में पहुँच रहे हैं और सीरियस केसेस बन रहे हैं। तो इसको देखते हम आपको वैक्सीन की ओर ले जाना चाहेंगे। तो आपको क्या लगता कि इस एंडेमिक स्टेज में पहुँचने के लिए वैक्सीनेशन वगैरह इस तरह के स्टेप्स काफ़ी लाजमी है और वो उसी पर हमें फोकस करना चाहिए?
तो दो तीन दो तीन मुद्दे मैं और थोड़े बढ़कर कहना चाहूँगा इस बारे में। पहला तो मुद्दा ये है कि ये जो अपन सोच रहे हैं ना कि epidemic दौर से अपन एंडेमिक दौर तक पहुंचेंगे, ये एक राष्ट्रव्यापी संक्रमण नहीं है, ये भी स्थानिक स्तर पर होगा, कहीं जल्दी होगा, कहीं कुछ देर बाद होगा। पहला मुद्दा। दूसरा मुद्दा ये है कि ये जो संक्रमण है ये बिल्कुल स्थिर संक्रमण है, ऐसी कोई गारंटी नहीं है। गारंटी इसलिए नहीं है कि सोचिएगा तीन महीने पहले हमने ओमिक्रॉन नस्ल का नाम नहीं सुना था, तब हम ये कहते थे कि जिनका टीकाकरण हुआ है या जिन्हें पहले covid की बाधा हो चुकी है उनमें दोबारा संक्रमण इंफेक्शन भी नहीं हो सकता। आज ओमिक्रॉन नस्ल के होते वो हम कह नहीं सकते। तो इसका मतलब ये है कि अगर वायरस की नस्ल बदल बदले और ऐसी कोई नई गुणधर्मों वाली नस्ल सामने आए तो ये जो पुराना हमारा गणित है कि epidemic दौर से एंडेमिक दौर तक पहुँचे, ये उल्टा पुल्टा होने की भी संभावना है और ये हमने याद रखनी चाहिए सार्वजनिक स्वास्थ्य की नीतियाँ बना और नीतियों के बारे में सोचते हुए। तीसरा मुद्दा ये है कि आज जो आंकड़े बढ़ रहे हैं उनके बारे में आज टीकाकरण के अभियान को बढ़ावा देकर कोई फर्क पड़ेगा ना? क्यों नहीं? क्योंकि टीकाकरण के आंकड़े तो दिन ब दिन दिन ब दिन थोड़े थोड़े बढ़ते जाएँगे और जिन्हें आज टीकाकरण हुआ है उनमें प्रतिरक्षा क्षमता दो तीन हफ्ते बाद ही तो जाके पैदा होगी ना, अधिक प्रतिकार क्षमता। तो पिछले आ, आते दो हफ्तों में जो आंकड़े बढ़ने हैं उस पे आज के टीकाकरण का बहुत बड़ा असर नहीं पड़ना। लेकिन आगे चलते हुए हमें इस बारे में सोचना चाहिए कि ठोस और दीर्घकाल के लिए उपयुक्त उपाय हमने क्या सोचने चाहिए स्वास्थ्य नीतियों में, और उसमें टीकाकरण बहुत बड़ी अहमियत रखता है। आज के लिए नहीं, टीकाकरण लंबी रेस का घोड़ा है, उसको चलते रहना चाहिए।
दूसरी बात, टीकाकरण के साथ साथ जो अपन बार बार कहते आए हैं कि स्थानिक स्तर पर जांचों के, जांच की पॉजिटिविटी रेट के, अस्पतालों के दाखिल होने वाले मरीजों के, स्थानिक स्तर पर अस्पतालों के दाखिल होने वाले मरीजों के आंकड़े दिन ब दिन पहुंचने चाहिए ताकि स्थानिक नीतियां बन सके। इसमें नीति का मामला यह है कि स्वास्थ्य व्यवस्थाएं जितनी अच्छी हो पूरे देश में, जितनी वो अच्छी हो उतनी जल्दी हम epidemic दौर से एंडेमिक दौर तक आके पहुंचेंगे, क्योंकि स्वास्थ्य व्यवस्थाएं इस बीमारी को बगैर दबाव के झेल पाएंगी। तो वो स्थिति लाने के लिए स्वास्थ्य व्यवस्थाओं में क्या सुधार होने चाहिए, इसको लेकर भी हमने लंबे वक्त के लिए सोचना चाहिए।
सत्यजीत, बहुत अच्छी बात आपने कही कि एक तो स्थानिक होना चाहिए, क्योंकि विस्फोट जो होते हैं संक्रमण के स्थानिक होते हैं, तो इसीलिए आंकड़ों स्थानिक स्तर पे चाहिए, नीतियां इमीडिएट रिस्पॉन्स के तौर पे स्थानिक तौर पे होनी चाहिए, एक तो ये बात। और दूसरी बात, वैक्सीन लंबे रेस की घोड़ा है और उसको चलाए रखना चाहिए और उस पर क्या-क्या और करना चाहिए इसके बारे में हम आपके साथ अगले बार बात करेंगे, क्योंकि लंबी रेस के घोड़े की तरह इस वक्त हमें ध्यान देने की ज़रूरत है। खास तौर से एक इंसान और समाज की एक खास प्रॉब्लम ये है, जब अर्जेंसी होती है हम सब सोचते हैं, इसके बाद जो है उसको भूल जाते हैं। इसीलिए इस वक्त क्या हम सोच सकते हैं कि लंबे अरसे के लिए हमें क्या करना चाहिए, वैक्सीन वगैरह वगैरह चीज़ों पे, इसके बाद इसके बारे में आपके साथ अगले बार चर्चा करेंगे। धन्यवाद आपको हमारे साथ होने के लिए, हमारे दर्शकों को बताने के लिए क्या-क्या चीज़ें हो रही है और क्या-क्या चीज़ें होना चाहिए। आज के लिए इतना ही। देखते रहिएगा न्यूज़ क्लिक, हमारे Website में भी आइएगा।